एक चौंकाने वाले घटनाक्रम में Chennai super kings csk के अनुभवी कप्तान Ms dhoni ने ipl 2024 ipl 2024 से ठीक पहले कप्तानी छोड़ दी है। जैसा कि ipl वेबसाइट द्वारा पुष्टि की गई है, अब ऋतुराज गायकवाड़ येलो आर्मी का नेतृत्व करेंगे। क्यों छोड़ी कप्तानी? महेंद्र सिंह धोनी ने Chennai super kings csk की कप्तानी छोड़ दी क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ को 2024 इंडियन प्रीमियर लीग ipl 2024 से पहले कप्तान नियुक्त किया गया है। टूर्नामेंट की शुरुआत से ही csk की कप्तानी कर रहे धोनी ने ipl 2022 से ठीक पहले अपनी कप्तानी छोड़ने का फैसला किया था। उनकी अनुपस्थिति में रविंद्र जडेजा ने नेतृत्व की जिम्मेदारी संभाली थी। हालांकि ये लंबे समय तक नहीं चल सका क्योंकि जडेजा की कप्तानी में csk के खराब प्रदर्शन के बाद csk प्रबंधन ने धोनी से अपने फैसले पर फिर से विचार करने का अनुरोध किया था। csk ने एक बयान में कहा कि Ms dhoni ने ipl 2024 की शुरुआत से पहले Chennai super kings की कप्तानी ऋतुराज गायकवाड़ को सौंप दी है। ऋतुराज 2019 से Chennai super kings का अभिन्न अंग है और उन्होंने इस दौरान ipl में बावन मैच खेले हैं। टीम आगामी सीजन के लिए उत्सुक है। इस खबर में इतना। अपना बहुत ख्याल रखें। चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।